Friends, अभी हम ये बाबा महावतार जी की कैब के लिए निकले थे, तो गाड़ियां हमारी लगभग दो तीन किलोमीटर का ये बहुत ही कठिन रास्ता जो आपने देखा होगा किस प्रकार से रास्ता था।
हेलो,
ये हमारे नेगी जी हमारे को लेके आए हैं। तो हम यहाँ पे गाड़ियां हमने पार्क कर दी है और अभी बता रहे हैं लगभग दो किलोमीटर का ट्रैकिंग का रास्ता है, उसको अभी पार करके चलते हैं। और प्रसन्नजीत जी भी यहीं साथ में है, आप देख सकते हैं अभी साथ में ही ऊपर चल रहे हैं ट्रैक करके बाबा जी के गुफा में कैब में दर्शन के लिए जा रहे हैं।
गुड मॉर्निंग। बिल्कुल दर्शन के लिए
तो दोस्तों जुड़े रहे हमारे चैनल के साथ, और अगर आपको वीडियो अच्छा लग रहा है तो वीडियो को लाइक करें, और जो भी नए मेरे चैनल पर आए हैं प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन भी दबा दें।
बिल्कुल,
चलिए दोस्तों फिर ऊपर मिलते हैं, रास्ते में आपको दिखाते हैं किस प्रकार का रास्ता ये बना हुआ है।
और ज़्यादा से ज़्यादा चैनल को शेयर कीजिए, डिस्क्रिप्शन में सारे के सारे लिंक्स मिल जाएंगे। सभी को प्रचार कीजिए कि उत्तराखंड आइए, घूमिए, हम लोग भी घूम रहे हैं।
तो जय बाबा जी।
जय बाबा जी।
चलिए दोस्तों फिर मिलते हैं आगे। तो दोस्तों अब हम महावतार बाबा जी की कैब की ओर बढ़ रहे हैं। आप देख सकते हैं रास्ते इस प्रकार है। सुना है कि हमने ये रास्ते काफ़ी कठिन है, तो चल रहे हैं, देखते हैं गुफा बाबा जी की हम किस प्रकार पहुंचेंगे। तो दोस्तों अगर आप महावतार बाबा जी की गुफा आ रहे हैं तो मैं आपको जानकारी दे देता हूं कि आप किस प्रकार आ सकते हैं। तो दोस्तों ये kukuchina में हम रुके थे जोशी जी की गेस्ट हाउस में, तो वहाँ से लगभग दो किलोमीटर की दूरी गाड़ी से हमने पार करी है, जो कि गाड़ी का रास्ता नहीं था, बहुत कठिन और ख़राब रास्ता था। उसके बाद दोस्तों ये लगभग दो तीन किलोमीटर का ट्रैक है जो कि हम जा रहे हैं ऊपर कैब की तरफ। तो अगर आप आ रहे हैं तो आप नैनीताल या काठगोदाम से Almora होते हुए kukuchina आ सकते हैं। फ्रेंड्स आप देख सकते हैं इस ट्रैकिंग में एक अलग तरीके का ही आनंद है। आप देख सकते हैं बिल्कुल सिर्फ हम लोग हैं, हमारी टीम है और कोई नहीं है यहाँ पे। अभी देखते हैं कितना अभी रास्ता,
या कोई आता भी नहीं है।
कोई नहीं आता ना।
हाँ।
अच्छा हम लोग जा रहे हैं ना।
हाँ।
ये बैठे हैं थोड़ा सा रिलैक्स कर रहे हैं अशोक जी, क्योंकि अभी काफ़ी हम चढ़ के आए हैं और अभी आगे भी देखते हैं कितना चढ़ना है। और काफ़ी जो है कठिन रास्ता है, चढ़ाई भी है।
गिर जाऊंगा।
फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं कितना कठिन ये ट्रैकिंग का रास्ता हम पार कर रहे हैं। काफ़ी दूरी भी है और ये बहुत ही सकरे रास्ते से निकल के जाना पड़ रहा है, बड़ी सावधानी से। सभी लोग आ रहे हैं धीरे धीरे। आप देख सकते हैं ये ये बाबा जी की कैब का एरो इधर दे रखा है, तो हम इसको फॉलो करते हैं और आगे चलते हैं। आप देख सकते हैं कितना कठिन ये रास्ता है। रास्ता तो दोस्तों है ही नहीं, ये देख सकते हैं किस प्रकार हमें जाना पड़ रहा है। ये देखिए दोस्तों, ये इस प्रकार से बना हुआ है, ये एरो दे रखा है बाबा जी कैब का। तो चल रहे हैं दोस्तों, देखते हैं अभी कितनी देर में पहुंचते हैं। लेकिन बहुत ही एकदम अच्छा ये हमारा ट्रैक चल रहा है, सभी बहुत एंजॉय कर रहे हैं। और अगर आप लोगों को भी ये वीडियो अच्छा लग रहा है तो वीडियो को लाइक करें और वीडियो पूरा देखें। अभी आगे आप देखेंगे बाबा जी की कैब। मैं भी दोस्तों पहली बार जा रहा हूँ, तो देखते हैं, आगे मिलते हैं आपसे फिर। फ्रेंड्स, मेरे चैनल पर आप जुड़े रहें, इसी प्रकार की उत्तराखंड की अच्छी वीडियो आपको मेरे चैनल पर मिलती रहेगी। और फ्रेंड्स, अगर आपको यह वीडियो अच्छी लग रही है तो आप वीडियो को लाइक कर दें और मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब ज़रूर करें, बेल आइकन भी दबा दें। आगे भी उत्तराखंड की वीडियो मेरे चैनल पर आपको इसी प्रकार से मिलती रहेगी। जहां कोई नहीं गया दोस्तों, हम आपको लेके जा रहे हैं। और उत्तराखंड की ऐसी कई अनेक जगह हैं जहां आपने नहीं देखी है, जिसकी जानकारी आपको नहीं है। हम अपने चैनल पर आपको उन सभी जगहों की जानकारी देंगे और आपको उन जगहों पे लेके जाएंगे। तो जुड़े रहे मेरे चैनल के साथ दोस्तों। अभी हम चल रहे हैं ऊपर बाबा जी की कैब में। अभी और लोग पीछे हैं, कुछ लोग आगे पहुंच चुके हैं, तो हम भी चलते हैं और आप भी चलिए हमारे साथ बाबा महावतार जी की कैब में। फ्रेंड्स, अभी हम ट्रैक को पार करते हुए ऊपर आ चुके हैं और बहुत ही अच्छा देख सकते हैं ये नज़ारा यहाँ पे।
प्रसन्नजीत जी भी साथ में चल रहे हैं।
Thank you Amit भाई।
हाँ,
इधर आप देख सकते हैं बाबा जी की गुफा की ओर चल रहे हैं और एक अच्छा सा स्पॉट इधर पे है जहाँ पे हर वक्त तो परमिशन मिलता नहीं है, लेकिन परमिशन कराने से इधर अच्छी कैंपिंग हो सकती है दो तीन घंटे के लिए। सभी आके एंजॉय कर सकते हैं। खुली वादियाँ है, मौसम है, ठंडी ठंडी हवा है और दो हफ्ते में बर्फ़ भी गिरने वाली है, तो बहुत अच्छी जगह है। आप सभी मौका निकाल के आइए। जय हो बाबा जी की।
जय हो बाबा जी की। फ्रेंड्स, मैंने डिस्क्रिप्शन में नंबर दे दिया है, आप मेरे से कांटेक्ट कर सकते हैं अगर आप आने का यहाँ पे प्रोग्राम बना रहे हैं। काफ़ी अच्छा है दोस्तों। तो चलिए आगे मिलते हैं आपसे फिर।
दोस्तों, Lahiri mahasaya जो अठारहवीं शताब्दी के उच्च कोटि के साधक थे, जिनका जन्म अठारह सौ अट्ठाईस में हुआ था और उनके चेलों ने महावतार बाबाजी का नाम दिया, जो अठारह सौ इकसठ और उन्नीस सौ पैंतीस के बीच महावतार बाबाजी से मिले थे। दोस्तों, इन भेंटों में से कुछ का वर्णन परमहंस योगानंद जी ने अपनी पुस्तक एक योगी की आत्मकथा में किया है। इसमें योगानंद जी की महावतार बाबाजी के साथ स्वयं की भेंट का प्रत्यक्ष वर्णन भी शामिल है। और दोस्तों, एक और प्रत्यक्ष वर्णन श्री युक्तेश्वर गिरी जी ने भी अपनी पुस्तक में the Holi science में दिया था। दोस्तों, यह सब वर्णन और बाबा जी महावतार के साथ हुई अन्य भेंटें योगानंद जी द्वारा उल्लेखित विभिन्न आत्मकथाओं में वर्णित है। तो दोस्तों, अभी हम महावतार बाबा जी की कैब में पहुंच चुके हैं। अभी कोविड की वजह से बंद है, कोई नहीं है यहाँ पे। तो हम सभी लोग कैब के गेट पर ही बैठ गए और सभी ने यहाँ पे ध्यान किया। काफ़ी अच्छा महसूस हुआ यहाँ पे। आप देख सकते हैं बाबा जी की कैब का अंदर का दृश्य ही इस प्रकार है। तो सभी लोगों ने यहाँ ध्यान किया, बहुत ही मन को शांति महसूस हुई यहाँ पे आके ध्यान करके। तो आप लोग भी ज़रूर आए महावतार बाबा जी की कैब में दर्शन करने के लिए और यहाँ पे आके आप ध्यान करें, आपको बहुत ही अच्छा लगेगा, बहुत ही अच्छी अनुभूति का महसूस होगा। तो दोस्तों, Lahiri mahasaya जी ने अपनी डायरी में लिखा था कि महावतार बाबा जी भगवान श्री कृष्ण थे और परमहंस योगानंद जी के दो शिष्यों ने लिखा था कि वह भी अक्सर जोर से बाबा जी कृष्ण कहकर प्रार्थना करते थे। भगवान श्री कृष्ण का अवतार उनको माना जाता था।
और दोस्तों, साउथ के सुपरस्टार रजनीकांत द्वारा लिखित दो हज़ार दो की तमिल फिल्म बाबा भी महावतार बाबा जी पर ही आधारित थी। रजनीकांत भी महावतार बाबा जी को काफ़ी मानते हैं और वो भी यहाँ पे दर्शन के लिए आते हैं। तो चलिए दोस्तों, आज का यह वीडियो यहीं ख़त्म करते हैं। आशा करता हूँ आपको यह वीडियो अच्छा लगा होगा। तो मिलते हैं फिर अगली वीडियो में। तब तक दोस्तों आप मेरे चैनल की अन्य वीडियो देखते रहें।